हेलो दोस्तों, और स्वागत है आपका TotalPrep UPSC चैनल में, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं सिटीजनशिप। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये indian polity का, और इसमें थोड़े बहुत कॉम्प्लिकेशंस हैं, मतलब थोड़े बहुत इस तरह के पेज हैं जिसमें आपको कंफ्यूज किया जा सकता है, तो इसको हम लोग आराम से ध्यान से पढ़ेंगे। ठीक है, पूरी इस एक ही वीडियो में हम पूरा चैप्टर कवर करेंगे। ये हमारी T20 polity सीरीज यानी पॉलिटी इन 20 डेज सीरीज का चैप्टर नंबर 6 है। ठीक है, चलिए इसके पहले कि हम वीडियो के अंदर चलें, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपके लिए कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई कॉस्ट नहीं है इसका, लेकिन मेरे को इसका ज़रूर बेनिफिट है। ठीक है, चलिए चलते हैं। देखिए कैसा क्या बता रहे हैं कि like any other modern state, India में भी दो तरह के लोग रहते हैं, एक वो जो सिटीजन्स हैं और दूसरे वो जो एलियंस हैं। एलियंस यानी जो दूसरे ग्रहों से आए हुए हैं, नहीं दूसरे ग्रहों से आए हुए वाले एलियंस नहीं हैं, जो भी इस देश के नहीं हैं, बाहर से आए हैं, उन्हें एलियंस कहा जाता है। ठीक है, एलियन शब्द का अर्थ होता है अजनबी या जो यहाँ का नहीं है, बाहर का है। ठीक है, तो सिटीजन वो होते हैं जो इंडियन स्टेट के फुल मेंबर्स हैं। ठीक है, यानी ये देखिए, ये देश जो है, हमें लगता है कि सरकार का ये देश है, हम लोग यहाँ किराएदार जैसे रहते हैं, ऐसा नहीं है। ये देश हम सब का है, हम सब एक संस्था के सदस्य हैं, समझिए वो संस्था हमारा देश है। ठीक है, हम सब उसके पूर्णतया मेंबर्स हैं। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि we are members of the Indian state and we owe allegiance to it, हमारी वफादारी होनी चाहिए इसके तरफ। ठीक है, fundamental duties of the constitution भी इस बात को मेंशन करता है। साथ ही साथ जो सारे इस देश के सिटीजन हैं, इस संस्था के मेंबर हैं, उनको सारे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स होते हैं। ठीक है, एलियंस जो हैं, जो दूसरे देशों के नागरिक हैं इस देश में, जो एटलीस्ट इस देश के नागरिक तो नहीं है, ठीक है, तो उनको पूरे राइट्स नहीं है, सारे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स नहीं है। कुछ राइट्स हैं, कुछ फंडामेंटल राइट्स उनके भी हैं, राइट टू लाइफ वगैरह वो सब उनके भी हैं। ऐसा नहीं कि इस देश का नागरिक नहीं है तो कोई भी उसे पकड़ के मार देगा, ठीक है, लेकिन उनको सारे सिविल और पॉलिटिकल राइट्स नहीं है। तो जो एलियंस भी हैं वो दो तरह के हैं, दो कैटेगरी के हैं, फ्रेंडली एलियंस या एनिमी एलियंस। ठीक है, एलियंस जब भी बोलते हैं हमारे दिमाग में वो हॉलीवुड की फिल्में आ जाती हैं, क्यों? तो फ्रेंडली एलियंस वो हैं जो कि उन देशों, मान लीजिए अमेरिका का नागरिक कोई भारत में रहता है, या चलिए नेपाल के नागरिक भारत में रहते हैं, जिन देशों के साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशंस है उन देशों के नागरिक हमारे देश में रहते हैं, तो वो अलग कैटेगरी के हैं। ठीक है, और एनिमी एलियंस जो हैं वो उन देशों के नागरिक हैं जिनका राइट now war चल रहा है इंडिया के साथ। फिलहाल तो कोई वॉर नहीं चल रही है, हो सकता है अक्टूबर में एक वॉर हो, लेकिन कोई भी वॉर अगर चल रही तो उस दौरान उस देश के जो नागरिक हैं और वो इंडिया में रह रहे हैं तो वो जासूस या एनिमी एजेंट का काम कर सकते हैं, तो वो और भी कम राइट उनको होते हैं फ्रेंडली एलियंस की तुलना में। ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक आर्टिकल 22 जो है protection against arrest and detention, ये उनको नहीं है। ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन क्या करती है, it confers the following rights and privileges on the citizens of India and denies the same to aliens. ठीक है, ये सारे राइट्स हैं और प्रिविलेजेस हैं जो सिटीजन ऑफ इंडिया को मिलते हैं और एलियंस को नहीं मिलते हैं। ठीक है, ये सबको पता है। फंडामेंटल राइट जो है, right against discrimination on grounds of religion वगैरह, right to equality of opportunity, right to freedom of speech and expression. ठीक है, उन्नीसवां, सत्रहवां और अठारहवां आर्टिकल जो है वो मतलब हमारे देश के लोगों को है, दूसरे देश के लोगों को नहीं है, ऐसा नहीं है। ठीक है, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, ठीक है, ये सिर्फ हमारे देश के लोगों को है। Right to vote in election to Lok Sabha and state legislative assembly. अब फंडामेंटल राइट से हटके हम लीगल राइट्स पे आ गए हैं। ठीक है, तो right to vote in elections to the Lok Sabha and state legislative assembly, ठीक है, ये तो है ही है। Right to contest for the membership of the parliament and the state legislature, ये दूसरे देश के नागरिक नहीं कर सकते हैं, सिर्फ हमारे देश के नागरिक ही कर सकते हैं। Eligibility to hold certain public offices, that is president of India, vice president of India वगैरह वगैरह। ठीक है, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि दो तरह के सिटीजन होते हैं, नेचुरलाइज्ड सिटीजन एंड जो बोनाफाइड नेचुरल सिटीजन होते हैं। ठीक है, तो मतलब जो नेचुरल सिटीजन वो होते हैं जो कि किसी भी देश में पैदा हुए होते हैं, इसलिए उस देश के नागरिक हैं, जैसे हम और आप। पर कोई नेचुरलाइज्ड सिटीजन है, दूसरे देश का नागरिक था, पर भारत में आके शादी वगैरह करके या जैसे भी सिटीजनशिप लेने की प्रोसेस है जो कि हम पढ़ेंगे इसमें चैप्टर में, उसके द्वारा वो भारत का सिटीजन बन गया है। ठीक है, तो भारत में प्रेसिडेंट बनना, प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए हम सिर्फ नेचुरल नेचुरल सिटीजन्स को कंसिडर नहीं करते हैं। अगर कोई नेचुरलाइज्ड सिटीजन भी है तो भी वो प्राइम मिनिस्टर इस देश का बन सकता है। ऐसा दुनिया के हर देश में नहीं है। जैसे यूएसए में अगर कोई यूएसए में पैदा नहीं हुआ है तो वो यूएसए का प्रेसिडेंट नहीं बन सकता है। जब बराक ओबामा पहली बार चुनाव लड़ रहे थे तब डोनाल्ड ट्रंप, जो उस समय राजनीति में थे भी नहीं, तब वो अक्सर ये सब ट्वीट करते थे कि बराक ओबामा केन्या में पैदा हुए हैं, उनका बर्थ सर्टिफिकेट कहाँ है वगैरह वगैरह। ठीक है, ये पॉइंट आप याद रखिएगा। इन राइट्स के अलावा सिटीजन की कुछ ड्यूटीज भी होती हैं टुवर्ड्स द इंडियन स्टेट, जैसे टैक्स देना, नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम का रिस्पेक्ट करना। अगर किसी परिस्थिति में ऐसी सिचुएशन हो जाए कि देश की रक्षा आपके जिम्मे आ जाती है तो आपको डिफेंड करना है। ठीक है, देखिए ये बात बताया जा रहे हैं, in India both a citizen by birth as well as a naturalised citizen are eligible for the office of president, while in the USA only a citizen by birth and not a naturalised citizen is eligible for the office of president. ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट डिस्टिंक्शन है जो एमसीक्यू में आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको ये याद रखना है। देखते हैं अगला, constitutional provisions. Constitution deals with the constitutional provisions related to what? Related to citizenship, जिसका चैप्टर हम पढ़ रहे हैं। ये आर्टिकल पाँच से ग्यारह के अंदर में पूरा खेल हो जाता है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में, अंडर पार्ट टू। ठीक है, पार्ट टू में है, आपको याद रखना है। आर्टिकल एक से लेके चार पार्ट वन था, जो कि यूनियन एंड इट्स टेरिटरी वाला था, जो हमने कल के वीडियो में देखा था। लेकिन इसमें कोई परमानेंट या इलेबोरेट प्रोविजन नहीं है इस बारे में। ठीक है, ये इन्होंने पार्लियामेंट पर छोड़ दिया है। क्यों? क्योंकि जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बैठी थी, जब कॉन्स्टिट्यूशन लिखा जा रहा था, तब जो है पाकिस्तान का बंटवारा होगा, कैसे होगा, किस तरह के लोग क्या इंडिया में आएंगे नहीं आएंगे, क्या करेंगे, इसको लेके थोड़ी फ्लूइड सिचुएशन बनी हुई थी। ठीक है, वो सिचुएशन पूरी तरह से क्लियर नहीं थी, तो कॉन्स्टिट्यूशन ने इसके बारे में बस ब्रॉड गाइडलाइंस दे दिए, बाकी पार्लियामेंट पे छोड़ दिया। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम ऑफ एक्विजिशन या लॉस ऑफ citizenship, ये सब जो इश्यूज हैं कि कैसे कोई citizenship अक्वायर करेगा या किसी की citizenship चली जाएगी किन परिस्थितियों में, ये भी इन्होंने नहीं मेंशन किया। इन्होंने पार्लियामेंट को एम्पावर किया to enact a law to provide for such matters and any other matter relating to the citizenship. इन्होंने पार्लियामेंट के जिम्मे छोड़ दी ये बात। ठीक है, तो पार्लियामेंट ने 1955 में सिटीजनशिप एक्ट इनैक्ट किया, उसको बाद में कई बार अमेंड भी किया गया है, वो हम पढ़ेंगे। तो सिटीजनशिप एक्ट 1955 में पार्लियामेंट ने इनैक्ट किया है, जो कि इस पर्पस के लिए है। ठीक है, तो ये आपको याद रखनी है ये बात। अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, जो इस चार तरह के लोग जो हैं जो भारत के नागरिक माने जाएंगे। ठीक है, 26 जनवरी 1950 जिस दिन कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ उस दिन ये चार कैटेगरी के लोग भारत के नागरिक थे। कौन थे? पहला, a person who had his domicile in India and also fulfilled any one of the three conditions. ठीक है, जो कि इंडिया में रह रहा है, डोमिसाइल यानी यहीं पे रह रहा है, और तीन कंडीशंस में से कोई एक कंडीशन फुलफिल करता है, नेमली या तो वो इंडिया में पैदा हुआ है, या उसके दोनों पेरेंट्स में से कोई एक इंडिया में पैदा हुआ है, या इंडिया में वो संविधान लागू होने के पहले पांच साल से रह रहा था। ठीक है, इसमें देखिए इंडिया में उस समय काफी अंग्रेज थे। हमारी कॉन्स्टिट्यूशन चाहती थी कि अगर अंग्रेज लोग जो वो, वो काफी अंग्रेज भी एक दो पीढ़ियों से भारत में रह रहे थे, अगर वो भारत में रहना चाहें तो वो रह सके, है ना। कोई तो उनको भी ये ऑफर दिया गया कि पांच साल से कोई रह रहा है अगर, तो अब वो भारत का नागरिक मान लिया जाएगा। ठीक है, या हो सकता है कि अब वो मतलब पाकिस्तान में चले जाए वो एरिया जहां कोई पैदा हुआ था, लेकिन अब वो भारत में रहना चाहता है, तो बोला गया कि अगर वो पांच साल से भारत वाले एरिया में रह रहा है, काम कर रहा है, मान लीजिए पढ़ाई कर रहा है, तो वो भारत का नागरिक हो सकता है। ठीक है, बाकी अगर वो इंडिया में पैदा हुआ है तब तो वो इंडिया का नागरिक है ही, और अगर उसके दोनों पेरेंट्स में से कोई भी, उसकी मदर या फादर दोनों में से कोई भी इंडिया में पैदा हुए हैं और इस वजह से वो इंडिया में रह रहा है, तो वो इंडिया का नागरिक हुआ। ठीक है, ये ऑफर दिया गया उस समय, क्योंकि आपको समझना है उस समय को आप इमेजिन करिए कि काफी फ्लक्स वाला सिचुएशन है। को लोग सोच रहे हैं मैं इंडिया में रहूं, पाकिस्तान में रहूं, पाकिस्तान से कई लोग इंडिया में आ रहे हैं, इंडिया से कई लोग पाकिस्तान में जा रहे हैं। तो उस समय ऐसा ऑफर दिया गया कि कोई अगर पाकिस्तान से मान लीजिए जान बचा के दंगों से भाग के इंडिया आया है और इंडिया उसे बोल दे कि नहीं आप तो नागरिक ही नहीं है, ऐसा ना हो, तो दंगे वगैरह में कोई अगर इंडिया में आ गया तो पांच साल रहने के बाद ही वो नागरिक बन जाएगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट क्या है, a person who migrated to India from Pakistan became an Indian citizen. ठीक है, अगर इंडिया से पाकिस्तान कोई चले गया, मान लीजिए पा-, पाकिस्तान से इंडिया कोई आया जिसकी हम बात कर रहे थे, तो वो इंडियन सिटीजन कब माना जाएगा? उसके पेरेंट्स में से कोई एक या उसके ग्रैंड पेरेंट्स में से कोई एक भी अगर अनडिवाइडेड इंडिया में पैदा हुए थे, समझ रहे हैं, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश कहीं भी पैदा हुए थे अगर, और, अ, या तो वहां पे कोई एक इंसान पैदा हुआ था उसके ग्रैंड पेरेंट्स या पेरेंट्स में से, नंबर वन, और नंबर टू ये भी कि वो या तो इंडिया 19 जुलाई 1948 के पहले आ गया हो या जुलाई उन्नीस उन्नीस सौ अड़तालीस के बाद अगर आया हो तो वो इंडिया का सिटीजन बन के उस समय पे रजिस्टर हो गया हो, ठीक है। लेकिन वो उस सिटीजन बन के रजिस्टर होने के लिए भी कम से कम छः महीने तक इंडिया में रहा हो, ये ज़रूरी है। अब आप देख रहे हैं कैसे कॉम्प्लिकेशन है इसमें थोड़ा थोड़ा, इसको फ्लो चार्ट अप्रोच से आप समझिए, इफ देन एल्स इफ करके। जिन्होंने मतलब कंप्यूटर साइंस इंजीनियर है या जिन्होंने कोडिंग पढ़ी है वो समझ जाएंगे ये टर्मिनोलॉजी कि आप इसको ट्री डायग्राम जैसे समझिए, या तो इफ, वैसे आपने वो मुसद्दीलाल वाला सीरियल अगर देखा होगा कि अगर ऐसा होता है तो दो बातें होंगी, है ना, उसमें वो एक देवेन भोजानी जो एक्टर थे वो हमेशा कहा करते थे, तो उसी अप्रोच से आप इसको समझिए कि अगर ऐसा हुआ तो दो बातें होंगी, नहीं तो दो बातें होंगी, ठीक है। तो या तो एक इंसान इंडिया 19 जुलाई 1948 के पहले आया होगा या 19 जुलाई 1948 के बाद आया होगा, ठीक है। अगर वो 19 जुलाई 1948 के पहले आया था, ठीक है, तब तो या तो उसके कोई यानी ये पूरा कंडीशन दोनों दिन के कभी भी पहले या बाद में कभी भी आया हो, लेकिन हम उस परिस्थिति की बात कर रहे हैं जब उनके पेरेंट्स में से कोई एक या ग्रैंड पेरेंट्स में से कोई एक भारत का नागरिक था, अनडिवाइडेड इंडिया का नागरिक था, इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश कहीं का भी नागरिक था मान लीजिए, अगर था तो दो बातें हो सकती हैं। एक, या तो 19 जुलाई 1948 के पहले आया हो, ठीक है, तब तो कोई बात ही नहीं है भाई आप नागरिक हो गए, या उसके बाद आया हो अगर, तो वो आके इंडिया की सिटीजन के तौर पे रजिस्टर हो गया हो, पर रजिस्टर होने के लिए भी छह महीने से रहना पड़ता है, ठीक है, तो छह महीने रह के रजिस्टर हो गया होगा। अगर उसके बाद भी छह महीना रहने के बाद भी अगर वो रजिस्टर नहीं हुआ तो नहीं माना जाएगा, ठीक है। और एक कोई इंसान मान लीजिए जो पाकिस्तान चले गया इंडिया से पहली मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, लेकिन बाद में वापस आ गया, उसे वहां अच्छा नहीं लगा, उसे लगा हम इंडिया में ही रहेंगे, तो वापस आ गया, तो वो भी इंडियन सिटीजन बन सकता है अगर छह महीना रह लिया तो, आके छह महीना रहे फिर जाके एप्लीकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन कर दे। ये जो प्रोविजन है ये क्या बता रहा है, it refers to migration after first March 1947 but before 26 जनवरी 1950, ठीक है। जो लोग 26 जनवरी 1950 के बाद आए थे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो सिटीजन कैसे बनेंगे वो पार्लियामेंट के कानून पर छोड़ दी गई बात, पार्लियामेंट ने उसके लिए कानून 1955 में बनाया, ठीक है। लेकिन जो लोग फर्स्ट मार्च 1947 के बाद चले गए पर 26 जनवरी 1950 के पहले आ गए, तो उनको फिर बोल गया कि आप नागरिक माने जाते हैं, आप चले गए थे कोई बात नहीं, आप वापस आ गए। ये बहुत बड़ी बात है कि हम पाकिस्तान जो चले गए, हम चाहते थे कि लोग पाकिस्तान न जाएं, है ना, हम तो यही बताना चाहते थे कि यार धर्म के आधार पे क्यों देश को बांट रहे हो और इंडिया से कोई भी धर्म के आधार पे पाकिस्तान ना जाए, ये हम चाहते थे। तो कोई चले भी गया तो उसको वापस आने के लिए हमने अपने गेट खुले रखे थे, ठीक है। ये चार प्रोविजन अच्छे से पढ़ के आप समझ लीजिए, लगे तो वीडियो को पीछे ले जाके फिर से एक बार सुन लीजिए, उतना कॉम्प्लिकेटेड है नहीं, थोड़ा सा थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, ठीक है। तो ये समअप कर रहा है, देखिए ये जो प्रोविजन है ये ये तीन तरह तीन तरह के लोगों की सिटीजनशिप से डील करता है। पहला, जो लोग हमेशा से इंडिया में रह रहे हैं, पर्सन्स डोमिसाइल्ड इन इंडिया। दूसरा, persons who have come from Pakistan, और तीसरा Persons who had gone to Pakistan but later return. और फाइनली चौथा, persons of Indian origin residing outside India. ऐसे इंडियन ओरिजिन के लोग जिनके बताए ना दादे वगैरह, मतलब ग्रैंड पेरेंट्स में से कोई एक इंडिया में पैदा हुए थे ऐसे, तो उनके लिए भी एक ये, अ, प्रोविजन उनसे भी डील करता है। ठीक है, और भी तीन, तीन चार प्रोविजन है जो, अ, सिटीजनशिप से रिलेटेड हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन है। पहला क्या बोल रहा है कि अगर कोई भी इंसान किसी दूसरे देश की नागरिकता स्वीकार कर लेता है उसको इंडिया का नागरिक नहीं माना जाएगा। ठीक है, dual citizenship का कोई प्रोविजन हमारे संविधान में उस समय नहीं था। ठीक है, फिर एक कोई भी एवरी पर्सन जो कि इंडिया का सिटीजन है वो सिटीजन रहेगा जब तक कि इसके बारे में कोई लॉ पार्लियामेंट न बना दे। ठीक है, तो यानी ऐसा कोई सिचुएशन नहीं माना जाएगा कि एक इंसान सिटीजन है भी और नहीं भी है, समझ में नहीं आ रहा है उसकी क्या स्थिति है, ऐसा नहीं है। अगर वो संवैधानिक हिसाब से उसको सिटीजन माना गया है तो वो सिटीजन रहेगा तब तक जब तक पार्लियामेंट इस बात के खिलाफ कोई लॉ ना बना दे। ठीक है, फिर पार्लियामेंट को हर पावर है कि वो सिटीजनशिप के एक्विजिशन और टर्मिनेशन और इस तरह के जितने भी दूसरे मामले हैं उससे किसी भी मामले पर वो पार्लियामेंट कानून बना सकती है, पार्लियामेंट को पावर दिया गया। ठीक है, अगला देखते हैं पार्लियामेंट ने क्या कानून बनाया। Citizenship, citizenship act 1955, it provides for acquisition and loss of citizenship after the commencement of the constitution. 1950 के पहले तो जो लोग आए गए उनका तो हमने हिसाब देख लिया, गए जाके आ गए, पहले से थे तो उनका तो हिसाब हो चुका है भाई। अब 1950 के बाद वाले मामले में हम देखते हैं। ठीक है, सिटीजनशिप एक्ट 1955 में एक कॉमनवेल्थ सिटीजनशिप की भी बात होती थी, लेकिन ये प्रोविजन जो था citizenship amendment act 2003 में रिपील कर दिया गया। ठीक है, कॉमनवेल्थ सिटीजनशिप मैक्सिमम लोगों ने पहली बार सुना होगा। ठीक है, इसके बारे में इतना आप याद रखिए कि जो ओरिजिनल एक्ट था citizenship act 1955, it provided for the Commonwealth citizenship, but this provision was repealed by the citizenship amendment act 2003। ठीक है, अब एक्विजिशन ऑफ सिटीजनशिप की बात करते हैं। ये पांच रास्ते बताता है कैसे सिटीजनशिप अक्वायर किए जा सकते हैं। कैसे? बर्थ, पैदाइश से, डिसेंट यानी वंशानुगत तरीके से, हमारे बाप दादे यहीं के थे तो हम भी यहीं के हैं। रजिस्ट्रेशन, हम यहाँ के नहीं हैं ना हमारे बाप दादे यहाँ के हैं, पर हम आके यहाँ पर छः महीना रह के रजिस्टर कर लिए। ठीक है, छः महीना वाला पीरियड शायद उन्होंने नहीं रखा था, कॉन्स्टिट्यूशन ने रखा था। नेचुरलाइजेशन, हम दूसरे देश के नागरिक थे पर अब हम इंडिया का नागरिक बनना चाहते हैं। ठीक है, and incorporation of territory, Goa, Sikkim वगैरह इंडिया ने अपने में मिला लिया, दादरा नगर हवेली, दमन दीव वगैरह, तो जो अगर एरिया हमने मिला लिया अपने में, तो जो वहां का नागरिक था अब वो इंडिया का भी नागरिक बन जाएगा ऑटोमेटिकली, उसको अलग से कुछ नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, वरना क्या हो सकता है सोचिए, हमने कोई एरिया अपने में अक्वायर कर लिया, फिर वहां किसी पर्टिकुलर वर्ग के लोगों को कहा कि नहीं अब तुम लोग यहां से जाओ, अब तुम लोग यहाँ के नागरिक नहीं हो। ठीक है, ऐसी परिस्थिति नहीं होगी, सबको ऐसा अश्योरेंस दिया गया। ठीक है, कानून में ही बना दिया गया कि अगर हमने एरिया अक्वायर किया है तो वहां का नागरिक हमारा नागरिक है।
ठीक है, पहले देखते हैं बर्थ की बात क्या है। अब यहाँ पे आप लोग फ्लो चार्ट बनाना चालू करो नोट्स में। ठीक है, a person born in India on और आफ्टर 26 जनवरी 1950, जो 26 जनवरी 1950 को या उसके बाद पैदा हुआ, लेकिन 1 जुलाई 1987 के पहले पैदा हुआ है, ठीक है, 1 जुलाई 1987 के पहले पैदा हुआ है, तो उसके माँ बाप किसी भी देश के हों वो इंडिया का नागरिक है। समझ गए? अगर आप फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट जुलाई 1987 के पहले पैदा हुए हो 1950 के बाद, तो अगर आप इंडिया में पैदा हुए आप इंडिया के नागरिक बन गए। आपके माता पिता किसी भी देश के हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्यों भाई? पहले जुलाई 1987 को क्या हुआ, उस दिन हमने एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट इंट्रोड्यूस किया जिसने इस बात को थोड़ा सा चेंज कर दिया। तो हमने क्या बोला कि हम कानून को बदल रहे हैं आज, लेकिन आज के पहले जो पैदा हो गया उस पर यह कानून एप्लीकेबल नहीं होगा। 1 जुलाई 1987 के बाद जो लोग पैदा हो रहे हैं उन्हीं पर अब एप्लीकेबल होगा। वो क्या चेंज किया था हमने कि 1 जुलाई 1987 के बाद जो लोग इंडिया में पैदा हुए उन्हें इंडिया का नागरिक सिर्फ तभी माना जाएगा जब उनके दोनों पेरेंट्स में से कोई एक इंडिया में पैदा हुआ हो, तो उनमें से कोई एक इंडिया का नागरिक हो तो, इंडिया में पैदा हुआ हो नहीं, जब वो बच्चा पैदा हो रहा है तो उसके माता या पिता भारत के नागरिक हों जब वो पैदा हो रहा है, तब वो भी इंडिया का सिटीजन ऑटोमेटिकली बन जाएगा बाय बर्थ। ठीक है, फिर जो 3 दिसंबर 2004 को इस बात को और क्लासिफाई कर दिया गया, थोड़ा सा और इसको चेंज कर दिया गया, बोला कि अगर दोनों पेरेंट्स इंडिया के नागरिक हुए आपके जन्म के समय तभी आपको इंडिया का सिटीजन माना जाएगा, या एक, एक पेरेंट सिटीजन है और दूसरा एक इलीगल माइग्रेंट नहीं है at the time of their birth. हमारे देश में एक कॉन्सेप्ट चलता है, इसके लिए बहुत ज्यादा आंकड़े उपलब्ध नहीं है, पर एक कॉन्सेप्ट ऐसा है कि कई बार बांग्लादेश से लोग इंडिया आ जाते थे या आ जाते हैं, बॉर्डर उतना ज्यादा फेंसिंग नहीं हुआ है, पहले तो एकदम फेंसिंग नहीं था, और किसी भारत के अस्पताल में बच्चा पैदा हो जाता था तो यहाँ से उसको बर्थ सर्टिफिकेट मिल जाता था, तो वो भारत का नागरिक बन जाता था। ठीक है, तो उस बात को ये जो कॉन्सेप्ट चलता है इसी के रोक, इसी की रोकथाम के लिए ये पूरे, अ, अमेंडमेंट्स हुए हैं। ठीक है, जो 3 दिसंबर 2004 का जो हुआ ये अमेंडमेंट, वो क्या बोला गया कि चलिए आपका एक ही पेरेंट या तो दोनों पेरेंट भारत के नागरिक हैं जब आप पैदा हुए हैं, तब you are a citizen by birth, या अगर सिर्फ एक ही पेरेंट भारत का नागरिक है तो दूसरा कोई इलीगल माइग्रेंट नहीं है। ठीक है, तो इलीगल माइग्रेंट नहीं तो क्या दूसरे देश की कोई मान लीजिए ऑस्ट्रेलियन है, अमेरिकन है, वीजा पे भारत आई है या उनके हस्बैंड भारत के नागरिक हैं वगैरह, तो चलेगा। पर इलीगल माइग्रेंट है, कोई वीजा प्रोसेस वगैरह कुछ नहीं, ऐसे इंडिया से, ऐसे सिर्फ बांग्लादेश से ही इंडिया में लोग आते हैं। ठीक है, ऐसे और, और कहीं से नेपाल से जो लोग आते हैं उन्हें ऐसे ही नागरिक माना जाता है, उनके साथ कोई नागरिकता वाला सवाल नहीं उठता है। ठीक है, बाकी पाकिस्तान वगैरह से कोई आया तो उसको तो नागरिकता का बहुत लंबा प्रोसेस है, तो बाई बर्थ वाली बात ये बांग्लादेशियों के लिए ही है। ठीक है, तो और मान लीजिए फॉरेन डिप्लोमेट्स भारत में पोस्टेड हैं, तो उनके बच्चे पैदा हो जाएंगे इंडिया में तो उनको भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा, वो तो राजदूत हैं, अपनी ड्यूटी कर रहे हैं इंडिया में। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं, बाय बर्थ तो हो गया, बाय डिसेंट। एक इंसान अगर 26 जनवरी 1950 के समय में इंडिया के बाहर पैदा हुआ था, लेकिन नहीं 26 जनवरी 1950 के बाद, लेकिन 10 दिसंबर उन्नीस के पहले, ठीक है, वो जो पहला बाई बर्थ वाला कानून था वो फर्स्ट जुलाई 1987 को अमेंड किया गया था। बाय डिसेंट यानी हमारे बाप दादे यहीं के वाला वाला जो पॉइंट है, तो अब इसको मतलब वंशानुगत तरीके से, तो उसको उसमें कैसे, उसमें टेंथ ऑफ दिसंबर 1992 में चेंज किया गया। क्या किया गया कि जो 26 जनवरी 1950 के बाद अगर वो भारत के बाहर पैदा हुआ है तो भी उसको भारत का नागरिक माना जाएगा, अगर उसके पिताजी, अगर उसके पिताजी जो है is was a citizen of India जब वो पैदा हो रहा है, ठीक है।
हम्म।